हरिया नालो वीजेपी वीजेब्हेरी मोगींचन संदर बोलो नरी नरेंद्र मोडी आसभलो माटलर्त नर्व अपुलाईव चुद्धाउं विकास की जीत हुई है गीता की धर्ती पर सुशाथन की जीत हुई हर जाती हर वर्क के लोगों ने हमें बोड़ दिया है साथियों जम्मु कश्मीर में बसकों के इंतजार के बाद आखिरकार शांती पुर्वक चुना हुई है वोटों की गिंती हुई नतीजे आये यह भारत के संविधान की जीत है भारत के लोगतंत्र की जीत है जम्मु कश्मीर के लोगों ने नेशनल कांफरंस और उनके गड़ बंदन को जादा सीटे दी है मैं उन्हें भी शुप कामराय देता हूँ वोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मु कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें वोट सेर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टी बनकर के उबरी है मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर में जीत हासिन कलने वाले सभी उमिद्वारों को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर की जन्ता को भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ मैं सभी भाजपा कायर करताओं को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूँ हरियाना की ये जीत नायर करताओं के अथाद परिशम का परणाम है हरियाना की ये जीत नड्या जी और हरियाना की टीम के प्रयासों की जीत है हरियाना की ये जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुख्य मंत्री जी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हरियाना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हरियाना की जन्ता ने नया इतिहास रच दिया है शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी हरियाना का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्ज़ों ने इस राज्ये का नेत्रूत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्ये के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा हिंदुस्तान जानता है एक जमाना था हरियाना के इन दिग्ज़ नेताओं का नाम पुरे देश में चर्चा में रहता था हरियाना में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दस चुनाव में हर्याना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हर्याना के लोगों ने जो किया है वो अभूत पुर्वा है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कारेकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कारेकाल पुरा करने वाली किसी सरकार को हर्याना में फिर से मुका मिला हो ये भारतिय जंता Пार्टी को तीसरी बार मुका मिला है यहां के लोगों ने सुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बढ़ाई बलकि हमें सीटे भी जाजा दी है और वोट सेर भी जाजा दिया है ऐसा लगता है हर्याणा के लोगा ने छप पर फार कर वोट दिया है इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी साथ्यों भाजपा दुनिया का सिरफ सबसे बड़ा दल ही नहीं है भाजपा सबसे ज़्यादा दिलों में भी बसी हुई है हर्याणा में जनता ने विकास के मुद्दे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेश के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्दप्रदेश की जनता दो दसक से भी जादा समय से वहाँ अपना आशिरवात बनाए हुए अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज ठापित करने वाली भाजपा एंडिये की सरकार को लोग बार बार मौका दे रहे असम, त्रिपुरा और उत्राखन में लगातार डोटम से भाजपा की सरकार है जहां जहां भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार कब कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है यह जो सरकार में थे कितने साल पहले वो दुबारा आये थे करीब तेरा साल पहले 2011 में असम में उनकी सरकार लोटी दिवागी एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकंटम नहीं दिया है आपको जानकर के हैरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राचे है जहां कॉंग्रेस कभी 60 साल पहले वहां थी कहीं पर 50 साल पहले थी कहीं पर 40 साल पहले थी कि 50-50-60 साल से वह सत्ता में आई ही नहीं है एक बार लोगों ने निका दिया कॉंग्रेस को गुषने नहीं दिया है देश के जाधातर राज्य के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बौर्ड लगा दिया है पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको वोड़ देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है उसका दिब्बा गोल हो चुका है साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानती है सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाओं पर लगाने से नहीं ही चक्ती आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई ही है जो लोग चांदी नहीं सोने का चब्बच मुँ में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइव स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है ये कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पिछडों पर सबसे ज़्यादा अत्याचार किया है ये कॉंग्रेस है जिसने उन्हें इतने दसकों तक रोटी पानी मकान से बंचित रखा ये वो लोग हैं जो सौ साल बाद भी सत्ता मिलने पर कभी किसी